रोड कंस्रक्शन का काम चरहा होता है एक जिसी भी मशीन लगातार रोड कंस्रक्ट करने के काम में लगी होती है लेकिन उससे पहले उसे खुदाई करनी होती है वो खुदाई में लगी होती है तभी अचानक बहुत सारे बंदरों की फौज आ जाती है और JGB मशीन को खेर लेती अचानक JGB मशीन भी खराब हो जाती है आखिर क्या था ऐसा कि वो बंदर रोकना चाहते थे JGB मशीन को कैसे खराब हो गई JGB मशीन अचानक काम करते हुए Is Quissance के पीछे की साचाई जानकर आप हैरान रह जाएंगे और जब जान लेंगे तो आपके दिल में करुणा जाग उठे या आपके दिल में एक अलग ही भाव आजाएगा तो इस वीडियो को आन तक जरूर देखें यूँ तो आप सभी जानते हैं कि हिंदु धर्म को सबसे पुराना और सबसे पूझनी माना जाता है हिंदु धर्म में गाय हो या वानर हर किसी को आराधि देव के साथ जोड़ कर पूझा जाता है जहां गाय को गव माता माना जाता है वही बंदरों को हनुमान के वंच का माना जाता है और उनकी सेना से जोड़ा जाता है याने कि वानर सेना से भारत देश में तो आप सब ने देखा ही होगा लेकिन आज इस घटना की हम बात कर रहे हैं वो कहीं और की नहीं बलकि हमारे पडोसी देश पाकिस्तान की सरजमी पर घटी है जी हाँ इस घटना की घटने के बाद सभी पाकिस्तानियों ने भगवान हनुमान और उनकी वानर सेना का लोहा मान लिया है चलिए जानते हैं आखर ये किस्सा क्या है दरसल हुआ ये कि कुछ दिन पहले एक रोड का काम चल रहा था ऐसे में पाकिस्तान के प्रशासन द्वरा रोड पर कारे के लिए जेसी भी मशीन लगाई गई थी कुछ घंटों की मशक्कत करते हुए उन्होंने रोड का कारे तो किया लेकिन अचानक से वह जेसी भी मशीन खराब हो गई उसके बाद दोबारा टेकनिकल एरर के चलते एक और जेसी भी मशीन लगाई के लिए लेकिन अचानक आसपास के पेड़ों में बहुत हल चल देखने को मिली जब लोगों ने पेड़ों को गौर से देखा तो वहां कोई और नहीं बलकि हाजारों की संक्या में बंदर आ गए थे वानर आ गए थे जो लगादार पेड़ों को जंजोर रहे थे और उन में से कुछ वानर विभिन प्रकार की आवासे निकाल रहे थे ऐसा लग रहा था कि मानों वह कुछ कहना चा रहे हैं और जब लगादार ये सुनने के बावजूद भी जेसीवी मशीन का काम चलता रहा तो ऐसे में बहुत सारे वानर नीचे उतर कर उस जेसीवी मशीन पर हामला करने लगे और रोट कंस्रक्शन करने बाला पूरा प्रशासन डर गया क्योंकि वो वानर सौं की गिंती में नहीं बल्के हाजारों की संक्या में थे और उस जेसीवी मशीन पर हामला कर रहे थे लगातार उस कारे को रोखने का प्रयास कर रहे थे जब प्रशासन के अधिकारी पूरी तरीके से हताश हो गए तो इन में से कुछ ने वन जीव सर्रक्षन के लोगों को बुलाया और उन बंदरों को हाँ से दूर भगाने का प्रयास किया वन ने विभाग के द्वारा कई बार हावा में फाइरिंग की गई ऐसे में वानर भागे नहीं बलके आसपास की पेड़ों मुझा कर वापस पैट गए और यहीं नहीं उन बंदरों की आवाज में करकश्ता और बढ़ा गई ऐसे में जैसी भी मशीन रोट के पास थे ते पास जा पहुँची और उसे तोड़ने का प्रयास करने लगी वो जैसे भी मशीन लगतार कार कर रही थी ऐसे में उन्हें जैसे ही खंडर को कुछ भी मीटर खोदा उसके दिवार गिराई बंदरों की आवाज और ज्यादा भयानक हो गए और वासपास की दुकानों में मचपा रहा था जिग्यासा लगतार बढ़ती जा रही थी कैसे हरकते वानर कैसे कर सकते हैं भला और क्या है इसके पीछे कारण है क्योंकि आज से पहले तभी उन्होंने ये सब होते हुए नहीं देखा था ऐसे में जैसे में जैसी भी मशीन में आवाज आने लगी ऐसा परतीत हो रहा था जैसे किसी का इंतजार कर रहे हैं कोई है जो उन्हें दर्शन देने के लिए आने वाला है ऐसे माचानक से जैसी भी मशीन के चालक ने जैसी में मशीन को बंद कर दिया और उतरकर जमीन का जाइजा लेने लगा लेकिन जब उसने देखा कि आखिर धर्द देखने को मिला जो कभी किसी नहीं देखा था वहां मिली हजारों साल पुरानी पड़ी हुई हरुमान जी की प्रतिमा जो की अत्यंत प्राचीन थी साथ ही साथ वह कांसे की बनी हुई थी ऐसे में सब की जिग्यास और बढ़ गई सभी समझ गए कि ये वानर आखिर क्यों शो पास में ये खंडर जो दिखाई दे रहा है वो हनुमान जी का मंदिर ही है जिसी खुदाई के रुकावट बने हुए थी वानर वो कोई और नहीं बलकि हनुमान जी का यहासिक मंदिर था उसके आसपस जब खुदाई की गई तो कई बहुमूल्य मूर्थियों और कलाकृति हनुमान जी की मूर्थी के साथ 8-9 अलग-अलग मूर्थियां भी मिले जिसमें जिसमें अलग-अलग मूर्थियां थी जैसे की गणेश जी की मूर्थी शेर वाली मूर्थियां और मिट्टी के बने बरतन भी थे लेकिन जो घटना घटी याने के लगातार वानरों द्वार और आसपास के लोगों को परिशान किया गया और रोड की खुदाय के दौरान कई बार वानरों द्वारा लोगों को परिशान किया गया ये दरशाता है कि वह किसी और करही बलकि सुयम अपने अराध्य देव हनुमान जी के इंतजार कर रहे थे और वह ये नहीं चाहते थे कि कोई भी हनुमान जी की मूर्तिया उनके आस पास पड़ी हुई बहुमली चीज़ों को नश्ट करें ऐसे में साफ दर्शाता है कि हनुमान जी आज भी अजर अमर हैं साथी साथ अपनी वानर सेना का खयाल भी रखते हैं जिसके चलते पाकिस्तान के रोड भोरे खुदाई के दौरान भी ये घट न घटी अगर आप भी सच्छे हनुमान भगत हैं तो इस वीडियो को जितना हो सके देश भर में फैलाएं शेयर कीजिए वाटसैप पर फेस्बुक पर और अगर आप कोई वीडियो पसंद आए तो इस पेश को फॉलो करना न भूलें मिलते हैं गरे दिल चस वीडियो में तब तक के लिए आप सब का हमारे साथ इस वीडियो के अंतक बने रहने के लिए दिल से धन्यवाद